ओम परमात्मने नमः। दोस्तों, आज मैं आपको एक प्रेरणादायक कहानी सुनाता हूँ। एक बार की बात है, एक जंगल में एक कौवा रहता था। वो बहुत ही खुश था। क्यों? कि उसकी ज्यादाएँ, ज़्यादा इच्छाएँ नहीं थी। वो अपनी ज़िंदगी से संतुष्ट था। लेकिन एक दिन उसने जंगल में एक हंस को देखा और उस हंस को देखते ही सोचने लगा कि यह कितना सुंदर है। ऐसा प्राणी तो मैंने पहले कभी नहीं देखा था। इतना साफ़, इतना सफ़ेद, यह तो बहुत खुश रहता होगा। कौवा हंस के पास गया और पूछा, भाई, तुम तो बहुत सुंदर हो, आप तो बहुत खुश रहते होंगे। इतना कौवा के पूछने पर हंस ने जवाब दिया, हाँ, मैं पहले तो बहुत खुश था अपनी सुंदरता से, लेकिन जब से मैंने तोता देखा है तब से मैं खुश नहीं हूँ। उसे देखने के बाद से मुझे लगता है कि तोता धरती का सबसे सुंदर प्राणी है। हम दोनों के शरीर पर तो एक ही रंग है, लेकिन तोते के शरीर पर दो दो रंग हैं। उसके गले पर लाल रंग का पट्टा है और वो खुद सुख हरे रंग का है। सच में वो बेहद खूबसूरत है, वो बहुत खुश होगा। अब कौवे ने सोचा कि हंस तो तोते को बहुत सुंदर बता रहा है, तो मुझे तोते से मिलना चाहिए। कौवा तोते के पास जाता है और पूछता है कि भाई, तुम तो बहुत खुश होंगे क्योंकि तुम तो दो रंग के हो, बहुत सुंदर लगते हो। इस पर तोते ने कहा, हाँ भाई, मैं बहुत खुश हुआ था जब तक मैंने मोर को नहीं देखा था। मेरे पास तो दो ही रंग हैं, लेकिन मोर के पास तो बहुत रंग हैं। उसका शरीर उन रंगों से बहुत सुंदर लगता है। अब कौवे ने सोचा कि सबसे ज़्यादा खुश कौन है, ये तो मैं पता करके ही रहूँगा। अब मुझे मोर से मिलना ही पड़ेगा। कोई मोर को जंगल में ढूंढता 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 थक गया, लेकिन उनको मोर नहीं मिला।
और कौआ मोर को ढूंढते ढूंढते एक चिड़ियाघर में जा पहुँचा। तो वहाँ देखा कि मोर को देखने के लिए बहुत से लोग आ रहे हैं और उसके पास अच्छी खासी भीड़ है। कौआ वहीं इंतज़ार करता रहा। सब लोगों को जाने के बाद कौआ मोर के पास गया और बोला, भाई, तुम दुनिया के सबसे सुंदर प्राणी हो और बहुत ही मनमोहक और सुंदर हो। तुम्हारे साथ लोग फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तुम्हें तो बहुत अच्छा लगता होगा और तुम तो दुनिया के सबसे खुश जीव होंगे। इस पर मोर ने दुखी होकर कहा, भाई, अगर सुंदर हूँ तो भी क्या फ़र्क पड़ता है? मुझे इस चिड़ियाघर में लोग कैद करके रखते हैं, लेकिन तुम्हें तो कोई चिड़ियाघर में कैद करके नहीं रखता और तुम जहाँ चाहो अपनी मर्ज़ी से घूम फिर सकते हो। इसलिए दुनिया के सबसे सुंदर और खुश जीव तुम्हें होना चाहिए, क्योंकि तुम आज़ाद हो। कौआ हैरान रह गया, क्योंकि उसके जीवन की अहमियत कोई दूसरा बता गया। दोस्तों, ऐसा ही हम सब लोग करते हैं, अपनी खुशियों और गुणों की तुलना दूसरों से करते हैं, ऐसे लोगों से जिनका रहन सहन का माहौल हमसे बिल्कुल अलग होता है। हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो केवल हमारे पास हैं, लेकिन हम उनकी अहमियत समझकर खुश नहीं होते। लेकिन दूसरों की छोटी खुशी भी हमें बड़ी लगती है, जबकि हम अपनी बड़ी खुशियों को इग्नोर कर देते हैं। इसलिए हमें हमेशा अपनी तुलना दूसरों से नहीं करनी चाहिए। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक करें और प्रतिदिन ऐसी ही कहानी सुनने के लिए मुझे उत्साहित करें। जय श्री कृष्ण।